जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज के अपडेट में चार पॉइंट हैं, इस पर बात करेंगे। नंबर एक में बड़ा खुलासा, समान MSP पंद्रह हजार पाँच सौ केस में हार का असली कारण आया सामने, हाईकोर्ट के वकील ने बताई सच्चाई। दूसरा, DA/DR पर जल्दी लग सकती है मोहर, कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी, दीपावली से पहले एरियर मिलना तय। तीसरा, macp पाने के लिए करें यह काम, आप भी उठाएं इसका पूरा फायदा। एक लेटर रिकॉर्ड ने जारी किया है, क्या उस लेटर के अंदर बताया हुआ है वो समझेंगे दोस्त। चौथे में बात करेंगे ई सी एच एस लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर है, देश भर में जल्दी खुलेंगे नए ई सी एच एस हॉस्पिटल। तो कौन कौन से सिटी में खुलने जा रहे हैं वो समझेंगे लेटर के माध्यम से। तो वीडियो में आगे बढ़े, रोज की तरह आपसे मेरा अनुरोध रहेगा, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी जरूर दबा लें ताकि आपको आगे भी नोटिफिकेशन मिलते रहे दोस्त। तो चलो शुरू करते हैं। अब साथियों, O R O P three लागू होने के बाद जो DA/DR हमारा तीन परसेंट बढ़ के तिरपन परसेंट हो चुका है, लेकिन उसका ऑफिशियली लेटर आना बाकी है, जो कि हमें लागू होना है एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से। अब रिपोर्ट्स की माने तो अक्टूबर फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक इस पर सरकार की तरफ से आदेश निकलने के पूरे पूरे आसार हैं दोस्त, और दिवाली से पहले इसका एरियर भी मिल जाएगा। रिपोर्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये रिपोर्ट आई है, seventh pay commission D A hike, सरकारी कर्मचारियों के लिए डी में होगी तीन परसेंट की बढ़ोतरी, देखें कितनी बढ़ेगी सैलरी। तो ये केंद्र सरकार के कर्मचारी और पेंशनर्स महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में बढ़ोतरी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इस बीच खबर आ रही है कि केंद्र सरकार जल्दी ही महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को बढ़ोतरी का ऐलान कर सकती है दोस्तों। सेकंड में बात करेंगे दोस्तों, MSP, यदि आप डी एस सी के हैं तो आपको MSP लागू है और यह इफेक्ट है आपको एक जनवरी दो हज़ार सोलह से। ऐसे ही एक डी एस सी के एक्स नायक थे, जब उन्हें जानकारी मिली तो उन्होंने macp के लिए रिकॉर्ड को लिखा और अब उनको macp का लाभ मिलने जा रहा है। यदि आपको भी लागू है तो आप भी अपना क्लेम ले सकते हैं। लेटर देख लेते हैं। ये जो लेटर है अट्ठाईस मई दो हज़ार चौबीस का है, जो कि रक्षा सुरक्षा कार्यालय अभिलेख के द्वारा यानी कि डिफेंस सिक्योरिटी कोर रिकॉर्ड्स के द्वारा ये जारी किया गया है और ये एक्स नायक है, इनको ये दिया गया था। इन्होंने क्लेम डाला था जिसका सब्जेक्ट है grant of modified assured career progression scheme यानी कि macp और J C Os O R defence security core. Number एक में जो रेफरेंस दिया इन्होंने लेटर का, एम ओ डी लेटर का यहाँ पर रेफरेंस है, किस लेटर के आधार पर आपको लागू है। दूसरे में इन्होंने बताया इनको कि it is intimated that your case for grant of M A C P is being screened for financial upgrade with effect from दस छह दो हजार आठ as per the seniority for grant of M A C P. You are requested to forward from optional copy enclosed duly signed by you to the office immediately for our further submission to P O R for publication and early adjustment of M A C P benefits. तो इनको एक फॉर्म दिया है जो कि ऑप्शन फॉर्म है, उसको इन्होंने भरना है, इसके साथ वो अटैच है। जैसे ही वो जाएगा तो इनका पब्लिकेशन के लिए पीओआर में चले जाएगा दोस्तों और इनको Macp का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अगले में बात करेंगे दोस्तों, ये central organisation E C H S establishment of veterans hospitals जो कि पांच सितंबर दो हज़ार चौबीस का लेटर है। यहाँ पर बीस लोकेशनों में जो आइडेंटिफाइड कर दिए गए हैं कि कहां कहां ये हॉस्पिटल बनेंगे दोस्तों। ये जो सिटीज हैं यहाँ पर आप देखेंगे सीरियल नंबर और लोकेशन ऑफ सिटीज और कितना एकड़ जमीन वहां पर एक्वायर कर रहे हैं, ये सारा कुछ यहाँ पर दिया गया दोस्तों। जहाँ पर आप फर्स्ट में दिल्ली से लेके और यहाँ पर आप देखेंगे भुवनेश्वर तक, आपके नजदीक भी कोई सिटी है आने वाले समय में वहां पर ये पूरा ई सी एच एस हॉस्पिटल बनेंगे दोस्तों। तो ये एक स्वागत योग्य कदम है जिससे कि पूरे हमारे ई सी एच एस लाभार्थी, उनकी फैमिलीज और डिपेंडेंट को इसका बहुत लाभ मिल सकता है आने वाले समय में। अगले में बात करेंगे दोस्तों equal msp case जो कि तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस को ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट में इसका फैसला आया। इससे सभी जे सी ओ जवानों को निराशा हुई दोस्तों। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि फैसला आने से सुप्रीम कोर्ट के लिए रास्ता साफ हो चुका है। यदि जे सी ओ जवान के हक में यह फैसला आता भी तो सरकार इसको जरूर सुप्रीम कोर्ट में ले जाती दोस्तों। इस केस में जो शुरू से हिस्सा रही है मिस पल्लवी अवस्थी जी मैडम जो वकील हैं इसके, जो कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। यहाँ पर दो केस थे, एक W P C one two eight four two दो हजार अठारह जो कि वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के द्वारा लड़ा जा रहा था। दूसरा इसमें W P C one two nine zero three जो कि दो हजार अठारह का दोस्तों S P Singh and others के द्वारा ये लड़ा जा रहा था। तो ये वकील इसमें जो रही है मिस पल्लवी अवस्थी जी, इस केस पर जो ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और आगे इस केस में क्या प्लान है, पूरा उनका एक क्लिप है, तो उनके माध्यम से उस पर क्या कहा गया है जरूर आप ये क्लिप पूरा सुने।
फाइनली तो आज कोर्ट में हमारा नंबर आया और फाइनली आज मैटर में बहस हुई, क्योंकि बहुत दिनों से केस में डेट लग रही थी, बहुत दिनों से हम उम्मीद कर रहे थे कि कब फाइनल वर्डिक्ट आए, कब फाइनल बहस हो इस केस में। तो आज फाइनल बहस हुई है और बट अनफॉर्चुनेटली कोर्ट ने हमारे बहुत सबमिशन सुने, ये तो नहीं बोलूँगी कि सुना नहीं, बहुत देर तक मैटर चला, ऑलमोस्ट एक घंटे तक बहस हुई, सारे आर्गुमेंट्स हुए, दोनों तरफ के वकीलों ने बहस की और जो भी हमारे ग्राउंड्स थे हमने सारे बहस की। बट एक्चुअली हुआ क्या है कि Punjab and Haryana high court से एक मैटर डिसमिस हुआ है सेम msp पे, तो रेस्पोंडेंट्स ने उस ऑर्डर पे जो वहां की जजमेंट है पंजाब एंड हरियाणा की, उस पे ज्यादा बेस बनाया उसको कि Punjab and Haryana high court ने ये मैटर सेम डिसमिस कर दिया है, तो अब इस कोर्ट के लिए बहुत ज्यादा स्कोप नहीं है। और कोर्ट ने पूछा भी उनसे और हमसे भी पूछा कि इस जो पंजाब एंड हरियाणा का हाई कोर्ट का जो जजमेंट है उसके अगेंस्ट में आप लोग अपील में गए हैं, तो एक्चुअली उसमें हम कहीं पे पार्टी नहीं है और वो किसी जिसने भी फाइल किया है, मेरे को अभी पार्टी का नाम याद नहीं है, मेरी फाइल में लगा हुआ है उसका ऑर्डर, वो अपील में नहीं गए हैं, सुप्रीम कोर्ट नहीं गए हैं, तो वो मैटर जो है, वो जो जजमेंट है वो फाइनलिटी अटेंड कर चुका है। तो उसके वो भी एक बेस था आज के जजमेंट का तो आज तो हाई कोर्ट ने हमारी पिटीशन रिजेक्ट कर दी है, डिटेल ऑर्डर दिया है। एक बार ऑर्डर आ जाएगा तब हम दोबारा से डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि अभी एक बार ऑर्डर ऑनलाइन अपलोड हो जाए। और सेकेंडली लेकिन ये है कि हमें कोर्ट ने अभी बोला है कि आप एक फ्रेश रिप्रेजेंटेशन बना सकते हैं डिपार्टमेंट को, जो भी आपने पिटीशन में ग्राउंड्स लिए हैं आप एक बार दोबारा से एम ओ डी को अप्रोच करिए कि वो आपके ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो दोबारा से कंसिडर करें।
तो ये सुना दोस्तों equal MSP case पर वकील मैडम से, उन्होंने कहा है कि जब माननीय कोर्ट से ऑर्डर की कॉपी आ जाएगी उसके बाद ही हम स्टडी कर पाएंगे कि दोबारा एम ओ डी को अप्रोच करना है या फिर सुप्रीम कोर्ट जाना है। तो बहुत जल्द आपको इस पर आगे की रणनीति के बारे में पता चल जाएगा दोस्तों। ये थी आज की जानकारी। जानकारी आपको ठीक लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी अन्य अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।